Hey guys, welcome back to my channel math sir. आज हम बात करेंगे रैशनल नंबर और irrational number में डिफरेंस क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं। रैशनल नंबर क्या होते हैं? जो नंबर हम p by q की फॉर्म में लिख सकते हैं वो होते हैं रैशनल नंबर। और इसकी एक कंडीशन होती है कि q does not equals to 0। For example 3/4, ये क्या है, हमारा एक रैशनल नंबर है जहाँ पे p 3 है और q है 4। अगर हम इसे ले लें 3/0 तो ये क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट, यानी कि अनडिफाइंड हो जाएगा। तो ये रैशनल नंबर नहीं होगा। इसलिए जो नंबर p by q की फॉर्म में होंगे और q does not equals to 0 होगा उसे हम बोलेंगे rational numbers. तो rational numbers क्या होते हैं, रिपीटिंग होते हैं, यानी कि कुछ दूरी के बाद ये नंबर रिपीट हो जाते हैं। जैसे कि हम ले लेते हैं 30/7, तो इसको डिवाइड करेंगे, हमारे पास आंसर आएगा 4.28571428। देखिए यहाँ पे 14 के बाद 28 दोबारा से आ गया, यानी कि ये वाली सारी टर्म इसके बाद दोबारा रिपीट होगी। तो ये वाले नंबर क्या होते हैं, रैशनल नंबर्स होते हैं जो रिपीटिंग होते रहते हैं। जैसे मान लीजिए 1.333, तो इसे हम कैसे लिख सकते हैं, 1.3 के ऊपर बार। तो ये सभी नंबर्स क्या होते हैं, रैशनल नंबर, और इसे हम p by q की फॉर्म में लिख सकते हैं। जैसे कि एक एग्जांपल हो ले लेते हैं, 1.2/25, इसे हम कैसे लिख सकते हैं, 125 डिवाइडेड बाय, इस डेसिमल को हम हटाकर नीचे 100 लिख देंगे, तो ये भी p by q की फॉर्म में आ गया। तो रैशनल नंबर क्या होते हैं, जो नंबर हम p by q की फॉर्म में लिख सकते हैं वो होते हैं रैशनल नंबर। और यहाँ पे कंडीशन क्या होगी कि q does not equals to 0। अब बात करते हैं irrational numbers की। irrational number क्या होते हैं, जो p by q की फॉर्म में नहीं लिखे जाते, वो नंबर्स होते हैं irrational number. जैसे कि हम इसकी एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे कि पाई, पाई की वैल्यू क्या होती है, 3.1415926535 अप टू, ऐसे इसके नंबर आते रहते हैं। तो ये क्या होता है, नॉन रिपीटिंग होती है, नॉन टर्मिनेटिंग होते हैं कि कोई नंबर रिपीट नहीं होता आगे जाकर, ये नंबर ऐसे ही आते रहते हैं। तो ऐसे नंबर्स को हम क्या बोलते हैं, irrational number, जिसे हम क्या p by q की फॉर्म में नहीं लिख सकते। और एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे कि √2, √2 की वैल्यू क्या होती है, 1.414213562। तो ये नंबर भी क्या होता है, नॉन टर्मिनेटिंग होता है, इसमें कोई पैटर्न नहीं होता।
कोई वैल्यू नहीं होती जिसके बाद ये रिपीट होना स्टार्ट हो जाए, तो इसे भी हम p by q की फॉर्म में नहीं लिख सकते। तो ये था बेसिक सा difference between rational number and irrational number. अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.